आज मैं आपके लिए बेहद मज़ेदार रेसिपी लेकर के आई हूँ। आपको बहुत पसंद आएगी। जब कुछ मज़ेदार पेट भर के खाना हो तो ये एक बेस्ट ऑप्शन है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ली है तीन ब्रेड। यहाँ पर आप ब्राउन वाली ब्रेड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मैंने वाइट वाली ब्रेड ले ली है। अब हम इस ब्रेड को छोटे छोटे टुकड़ों में काटेंगे। तो हम यहाँ पर क्यूब्स में कट कर रहे हैं ताकि इनका बढ़िया प्रॉपर शेप आए। तो आप चाकू की हेल्प भी ले सकते हैं, सीजर से भी काट सकते हैं और पिज़्ज़ा कटर से भी कट कर सकते हैं। तो जैसा आपको आसानी से बन जाए आप इसको काट लीजिएगा। तो इसका साइज़ ना तो आपको बहुत ज़्यादा बड़ा रखना है और ना ही बहुत ज़्यादा छोटा रखना है। तो इसी तरह से हम सारी ब्रेड्स कट कर लेते हैं। तो हमने सभी इक्वल शेप में क्यूब कट कर लिए हैं। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर हमने एक पैन रखा है। पैन में हम एक चम्मच देसी घी डालेंगे। आप बटर भी यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। और हमने ये जो ब्रेड के क्यूब्स कट करके रखे हुए हैं, इन क्यूब्स को हम पैन में डालेंगे और हम मीडियम फ्लेम पर इनको हम रोस्ट करेंगे। धीरे धीरे आप देखेंगे कि ये जो ब्रेड के टुकड़े हैं ना, ये एकदम ब्राउन कलर के हो गए हैं और काफ़ी क्रिस्पी भी हो गए हैं। हाई फ्लेम पर रोस्ट करेंगे ना तो ये जल जाएंगे, इनका कलर अच्छा नहीं आएगा। तो आप देख सकते हैं थोड़ी ही देर में मुझे लगभग तीन मिनट का समय लगा। तो ये देखिए इनका कलर कितना प्यारा आ गया है, बहुत ही सुनहरे कलर के हो गए हैं और बहुत ही क्रिस्पी हो गए हैं। मैं इसको टॉस कर रही हूँ तो आप इसकी आवाज़ से समझ सकते हैं कि ये कितने क्रिस्पी हैं। मैं आपको एक क्यूब तोड़ करके भी दिखाती हूँ। ये देखिए क्रिस्पी होने की वजह से ये किस तरह से क्रश हो रहे हैं। तो बस अब हम इन्हें ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद इनको हम एक मिक्सिंग बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पर लिया है क्यूब चीज़। आपके पास जो भी चीज़ हो आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर चीज़ नहीं है या आप खाना पसंद नहीं करते हैं तो यहाँ पर आप पनीर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब हम चीज़ को ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट करेंगे। तीन ब्रेड में हमें आराम से दो क्यूब चीज़ लग जाएंगे। अगर आप मोज़रेला ले रहे हैं तो उसी हिसाब से ले लीजिएगा। तो दोनों ही चीज़ को हम ग्रेट कर लेते हैं। अब इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज एक मीडियम साइज़ का, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च एक ली है हमने यहाँ पर। साथ ही में हम डालेंगे टमाटर। टमाटर का जो अंदर का पल्प है उसे आपको नहीं डालना है, उसको अलग करके टमाटर को काट लें, क्योंकि इसका पल्प डालेंगे ना तो ब्रेड जो है वो सॉफ्ट पड़ जाएगी। हमें यहाँ पर ब्रेड को सॉफ्ट नहीं, बिल्कुल क्रिस्पी रखना है। यहाँ पर मैंने दो लाल साबुत मिर्चें ले ली हैं, तो इनको हम अच्छे से क्रश करके मसल करके डाल देंगे। तो इस तरह से ये बढ़िया मोटी मोटी सी मिर्च डल जाती है ना, तो ये बहुत ही स्पाइसी लगते हैं खाने में। आप चाहे तो यहाँ पर रेड चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच डालेंगे हम चाट मसाला। आपके पास अगर पिज़्ज़ा सीजनिंग है या कोई इटालियन सीजनिंग है आप वो भी डाल सकते हैं, लेकिन सभी के पास नहीं होती है। चाट मसाला सभी घरों में मिल जाता है। अब हम इसमें थोड़ा सा ऑरिगेनो डालेंगे। अगर ऑरिगेनो नहीं है तो आप ऑरिगेनो को स्किप कर दीजिएगा, इसकी ज़रूरत नहीं है। अगर है तो ज़रूर डाल दें।
अब इसमें डालेंगे हम स्वाद अनुसार नमक। तो याद रखिए चीज़ भी बहुत सॉल्टी होता है, नमक होता है उसमें, और हमने यहाँ पर जो चाट मसाला डाला है उसमें भी नमक होता है, तो हिसाब से ही नमक डालें। अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए हमने जितनी भी चीज़ें डाली बिल्कुल लिक्विडी फॉर्म में नहीं है, ताकि हमारी जो ब्रेड के क्यूब है वो एकदम क्रिस्पी रहें। इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है। तो लीजिए सभी चीज़ें हमने अच्छे से मिक्स कर ली हैं। अब आप मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, ये हमारी पिज़्ज़ा की स्पेशल टॉपिंग बन करके रेडी हो गई है, क्योंकि हम आज बनाने वाले हैं बिल्कुल नए तरह का पिज़्ज़ा। अब आपको क्या करना है, बेस के लिए आपके पास दो तीन ऑप्शन है, मैं बता देती हूँ। आप सीधे सीधे मार्केट में जो पिज़्ज़ा बेस मिलते हैं आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या घर पर भी आप पिज़्ज़ा का बेस बना सकते हैं, वो भी मेरी चैनल पर डला हुआ है वीडियो। लेकिन सबसे आसान और सबसे बढ़िया मैं आपको चीज़ बता रही हूँ, बेस के लिए आप इस्तेमाल करिए रोटी का। रोटी या फिर पराठा भी आप ले सकते हैं, जो सिंपल सा पराठा हो ना वो ले लीजिएगा, बहुत बढ़िया टेस्ट भी आएगा और बच्चे भी शौक से रोटी खा भी लेंगे। अब मैंने यहाँ पर लिया है Tomato catch up. अगर आपके पास पिज़्ज़ा सॉस रखा हुआ है तो आप इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन आज मैं फ़िलहाल वो चीज़ें डाल रही हूँ जो सभी के पास आसानी से मिल जाए, दिक्कत ना हो आपको। तो Tomato catch up सभी के पास मिल जाता है आराम से, तो बस हम केचप को अच्छे से रोटी के ऊपर स्प्रेड कर लेते हैं। अब हमने जो ब्रेड चीज़ टॉपिंग बना करके रखी हुई है, इस टॉपिंग को हम हाथों की हेल्प से रोटी के ऊपर फैलाएंगे। तो यहाँ पर हाथों से ही आपको फैलाना है, स्पून से मत फैलाइएगा वरना प्रॉपरली अच्छे से ये फैलेगी नहीं। तो हम क्या करेंगे, इस तरह से एक एक क्यूब्स को ब्रेड के अच्छे से सेट कर देते हैं रोटी में, क्योंकि इस तरह से सेट नहीं होंगे ना अगर हम इकट्ठे रख देंगे। तो हमने पूरे जगह अच्छे से ब्रेड के क्यूब्स को सेट कर लिया है। अब ब्रेड के साथ ही में जो चीज़ सब्जियां थी ना, इसको हम उठा करके, ये देखिए काफ़ी सारी दिख रही है, वो नीचे नीचे बैठ गई हैं, तो इनको हम ले करके ऊपर से इस तरह से डाल देंगे। आप सोचेंगे रक्षा हम पहले ब्रेड की आ, सभी क्यूब्स को डाल देते फिर ऊपर से चीज़ डाल देते। जी कर सकते थे आप ऐसा, लेकिन ऐसे में सभी जगह चीज़ अच्छे से मिक्स नहीं होगा। तो आप देख सकते हैं अभी एक पिज़्ज़ा हमारा और बन करके तैयार हो जाएगा। तीन ब्रेड में दो पिज़्ज़ा बन करके रेडी होंगे। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पर हमने एक तवा रख लिया है। आप यहाँ पर नॉन स्टिक भी तवा ले सकते हैं, लोहे का भी ले सकते हैं, क्योंकि रोटी है बिल्कुल भी नहीं चिपकने वाली, तो कोई सा भी ले लीजिएगा। थोड़ा सा हमने इसमें घी डाला है आधा चम्मच के करीब, और इसको भी हम स्प्रेड कर देते हैं। यहाँ पर भी आप बटर का यूज़ भी कर सकते हैं। अब हमने जो अपना पिज़्ज़ा सजा बजा के रखा हुआ है ना, उस पिज़्ज़ा को हम रखेंगे तवे पर। फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है, इस चीज़ का ध्यान रखिए। और लो फ्लेम पर हम इसको लिड से या प्लेट से कवर कर देंगे। अब एक बहुत ज़रूरी बात, मुझसे अक्सर ये क्वेश्चन आता है कि रक्षा जो चीज़ है ना वो अच्छे से मेल्ट नहीं होता, तो उसके लिए मैं आपको एक टिप दे रही हूँ। आप क्या करें, पहले तो इसको थोड़ा सा सिकने दें, गर्म होने दें।
जैसे ये गर्म हो जाए तो आप थोड़े थोड़े से किनारे पर तवा या पैन जो भी इस्तेमाल कर रहे हैं उसमें पानी के छींटे मार दें और तुरंत ही छींटे मारने के बाद लिड से इसको कवर कर दें। अब इससे होगा क्या? इससे होगा ये कि पानी डालने से स्टीम बनेगी, भाप बनेगी, जिसकी वजह से चीज़ जल्दी मेल्ट हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पर पतली सी रोटी ली है हमने, बहुत ज़्यादा हम पका भी नहीं सकते वरना रोटी जल जाएगी। तो ये प्रोसेस करने से क्या होगा, बहुत जल्दी चीज़ मेल्ट हो जाएगा और रोटी भी बढ़िया सी सिक जाएगी। तो आप एक बार नहीं, बीच बीच में दो तीन बार पानी के छींटे इस तरह से डाल सकते हैं। रोटी में ना जाए, बस साइड में रहे। तो कम से कम हम तीन से चार मिनट के लिए इसको लो फ्लेम पर अच्छे से पकने देते हैं। तीन चार मिनट हो चुके हैं तो हम लिड को अलग करेंगे। तो लीजिए, तैयार है हमारा रोटी bread pizza. बिल्कुल यूनिक तरीके का पिज़्ज़ा है। आप इसको पिज़्ज़ा भी बोल सकते हैं या कोई स्नैक्स का नाम भी दे सकते हैं या कोई नाश्ता का नाम भी दे सकते हैं। फिलहाल मैंने इसको पिज़्ज़ा का ही नाम दे दिया है, बट हमने इसको बहुत ही डिफरेंट तरीके से बनाया है, घर के ही सामानों से बनाया है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, इतना टेस्टी लगता है, जब आप इसको खाएंगे ना तो क्रिस्पी क्रिस्पी ब्रेड आपके मुंह में आएगी और बढ़िया चीज़ का फ्लेवर एकदम बहुत ही मस्त बना है। आप इसको ज़रूर ट्राई करके देखना। अब मैं आपको इसको कट करके भी दिखाती हूँ। तो लीजिए, बिल्कुल न्यू स्टाइल का रोटी bread pizza बन करके रेडी है। और नीचे की तरफ भी मैं आपको दिखा देती हूँ, रोटी बिल्कुल भी जली नहीं है, बहुत ही क्रिस्पी हमारी रोटी हो चुकी है। ऊपर से ब्रेड भी क्रिस्पी क्रिस्पी है, बहुत ही मज़ेदार है। आप इसको ट्राई ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स, मैं आपको पर्सनली बोल रही हूँ क्योंकि सभी को बहुत पसंद आई ये रेसिपी और बच्चे तो स्पेशली बहुत ज़्यादा खाएंगे। तो अगर आपको चीज़ पसंद नहीं है तो आप यही रेसिपी पनीर डाल करके भी बना सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की ये रेसिपी खूब अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ ज़रूर बनाइएगा और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करिएगा कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। कमेंट बॉक्स में बताना ज़रूर। फिर मिलते हैं अपनी अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।